Hello and welcome to Techinfo YT. तो इस वीडियो सीरीज में हम सीखने वाले हैं jest को। अब jest क्या है, यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, ये javasscript का टेस्टिंग framework है और इसमें हम क्या कर सकते हैं, हमारी नोड की एप्लीकेशन, रिएक्ट के एप्लीकेशन, एंगुलर की एप्लीकेशन और व्यू की एप्लीकेशन को जो है यहाँ पर टेस्ट कर सकते हैं। क्योंकि जब भी हम कोई भी लार्ज स्केल एप्लीकेशन क्रिएट करेंगे तो वहाँ पर हमको जो है test cases जो है क्रिएट करना पड़ता है ताकि हमारी एप्लीकेशन में कुछ भी इशू ना आए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर jest को देखेंगे। और एक चीज़, यहाँ पे अगर आप रिएक्ट के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे और यहाँ पर डॉक्स पर क्लिक करेंगे तो राइट हैंड साइड पे आपको यहाँ पर मिलेगा टेस्टिंग का ऑप्शन। तो इस पर ओवरव्यू पर भी अगर आप क्लिक करेंगे तो रिएक्ट भी हमको रेकमेंड करता है। नीचे स्क्रॉल करें थोड़ा, देखिए रिकमेंडेड टूल्स में सबसे पहले जो है वो है jest. तो यहाँ से भी अगर आप क्लिक करेंगे तो न्यू पेज पे वो jest की ऑफिशियल वेबसाइट यानी कि jest J S dot I O की वेबसाइट पे आपको रिडायरेक्ट करेगा। तो ये बहुत ही पावरफुल है और मोस्टली सभी javasscript की लाइब्रेरीज के साथ में ये यूज़ किया जाता है और मोस्टली कंपनीज में भी jest यूज़ किया जाता है। इसके साथ में देखिए नीचे स्क्रॉल करेंगे ना तो यहाँ पे रिएक्ट टेस्टिंग लाइब्रेरी, और इसको भी अगर आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर ये ओपन हो चुकी है। तो ये भी जो है ऑलमोस्ट एवरी टेक्नोलॉजी के साथ में यूज़ की जाती है javasscript की। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आप, मोस्ट कॉमन जो है रिएक्ट के साथ में यूज़ किया जाता है। फिर यहाँ पर native testing, Vue, Marko, Angular, बहुत सारी है। देखिए ये डिपेंड करता है कि आपकी कंपनी में कौन सी जो है टेस्टिंग लाइब्रेरी यूज़ की जाती है। तो मोस्टली अगर आप jest सीखेंगे तो नोड के साथ में भी बहुत ज़्यादा यूज़ होती है और रिएक्ट के साथ में भी बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। एंगुलर, व्यू जे एस, तो ये बहुत सारे जो है अदर frameworks और लाइब्रेरीज है, तो इनके साथ में भी ये यूज़ होती है। तो अगर आपको एक कोई भी आती है, जैसे कि यहाँ पर टेस्टिंग लाइब्रेरी या फिर jest, तो आप जो है कोई भी यहाँ पर एप्लीकेशन पर काम कर सकते हैं, जैसे कि नोड की एप्लीकेशन, रिएक्ट की, एंगुलर की, व्यू की या एटसेट्रा। तो इस वीडियो सीरीज में हम सीखेंगे jest को फ्रॉम the scratch और इन दी एंड में हम क्या करेंगे, बाद में एक एप्लीकेशन के साथ में भी इसको टेस्ट करके देखेंगे। पहले क्या करेंगे, हम इसका बेसिक देखेंगे, क्योंकि बेसिक समझेंगे तो हम कोई भी एप्लीकेशन के साथ में इसको फिर टेस्ट कर सकते हैं। अब देखिए मोस्टली मैं जो है रिएक्ट के साथ में ज़्यादा फेमिलियर हूँ, तो लास्ट में हम क्या करेंगे, रिएक्ट का प्रोजेक्ट देखेंगे और उसके अंदर जो है टेस्टिंग देखेंगे jest की मदद से, या फिर टेस्टिंग लाइब्रेरी की मदद से भी देख सकते हैं, हम दोनों सीखेंगे। तो यहाँ पर फर्स्ट हम क्या करने वाले हैं, jest को सीखेंगे। तो इसके लिए आपको क्या-क्या चाहिए, प्री रिक्विजिट्स, एटलीस्ट आपको बेसिक javasscript आना चाहिए। बेसिक का मतलब क्या है कि आपको एटलीस्ट पता होना चाहिए वेरिएबल्स क्या है, फंक्शंस क्या होते हैं, क्योंकि देखिए आप जो एप्लीकेशन टेस्ट करेंगे उसमें क्या है, बहुत सारे वेरिएबल्स और फंक्शंस रहेंगे जो कि हमको कुछ ना कुछ आउटपुट या रिजल्ट्स देते हैं, तो उसको हमको टेस्ट करना है, इसीलिए आपको जो है बेसिक अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए javasscript की। तब हम क्या करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले तो आपको देखिए नोड जेएस इंस्टॉल होना ज़रूरी है। तो आप सिंपली क्या करें, node J S dot O R G पर विजिट करें और अपने ऑपरेटिंग सिस्टम के अकॉर्डिंग इसको डाउनलोड कर ले। अब एल टी एस वर्जन आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। मोस्ट कॉमन क्या है कि यहाँ से जो है एल टी एस ही डाउनलोड करें। करंट में क्या है, बहुत सारे इश्यूज हो सकते हैं, तो ये फ्रेशर्स के लिए नहीं है और बहुत ही एडवांस लेवल के डेवलपर के लिए है जो कि लेटेस्ट फीचर्स को जो है एक्सप्लोर करना चाहता है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं लेटेस्ट फीचर्स अगर आपको देखना है तो रिकमेंडेड यही है कि आप एल टी एस वर्जन जो है यहाँ से डाउनलोड करें। और देखिए यहाँ पे सिक्योरिटी रिलीजेस भी अवेलेबल है, क्योंकि बहुत सारे के पास अभी भी 14 होगा, मेरे पास भी मैं चेक करके बताता हूँ विंडोज़ आर, और यहाँ से मैं कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे हम सर्च करेंगे नोट हाइफन वी. तो मेरे पास भी देखिए 14 का वर्जन इंस्टॉल है, मैंने इसको अपग्रेड नहीं किया है 16 में, तो ज़रूरी नहीं है, एटलीस्ट आपके पास 10 का चाहिए। और अगर अभी आप इंस्टॉल करेंगे तो लेटेस्ट वाला जो भी है अभी 16.13 ये वाला इंस्टॉल हो जाएगा। आप चाहे तो इसको अपग्रेड भी कर सकते हैं। और इसके साथ ही में क्या आता है, यहाँ पे पैकेज मैनेजर भी हमको मिलता है, तो उसको भी मैं बता देता हूँ। कमांड प्रॉम्प्ट ओपन किया, यहाँ पे आता है एनपीएम। एनपीएम क्या है कि ये नोड पैकेज मैनेजर है, तो इसका वर्जन भी अकॉर्डिंग ये जो आपका एल टी एस वर्जन है ना उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आ जाता है। तो एटलीस्ट इसका जो वर्जन है वो आपको 5 के अबव चाहिए या फिर एटलीस्ट 5 चाहिए। तो जो भी आपका वर्जन रहेगा अगर नहीं है कंपैटिबल तो आप इसको अपग्रेड कर सकते हैं, या फिर लेटेस्ट जो है यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे तो भी ये काम कर जाएगा। या फिर आप क्या कर सकते हैं, एनवीएम की मदद से भी जो है आपके नोड को जो है अपग्रेड कर सकते हैं। तो N-, NVM क्या है तो आप उसके लिए गूगल कर सकते हैं। सिंपली अगर आप यहाँ से गूगल पे एनवीएम सर्च करेंगे, यहाँ से एनवीएम, तो एनवीएम क्या है, यहाँ पे नोड वर्जन मैनेजर है। यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, हमारे नोड के वर्जन को जो है अपग्रेड कर सकते हैं। जैसे कि अभी मेरे पास 14 है तो मुझे 16 करना है, तो मैं इसको इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो इंस्टॉलिंग एंड अपडेटिंग, तो ये डॉक्यूमेंटेशन आप फॉलो कर सकते हैं या फिर यूट्यूब पर आप ट्यूटोरियल देख सकते हैं कोई भी, तो ईजिली आपको मिल जाएगा कैसे आपको जो है आपका नोड का वर्जन अपग्रेड कर सकते हैं। तो इस वीडियो सीरीज में क्या है, jest है, तो हमारा फोकस रहेगा कि jest कैसे यूज किया जाता है और फ्रॉम द scratch हम यहाँ पर देखेंगे। तो इसके लिए और एक चीज़ हमको लगेगी, जैसे कि वी एस कोड। यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं गूगल पे भी वी एस कोड, और यहाँ पर आप जो है ये आई डी ई को इंस्टॉल कर सकते हैं। रिकमेंडेड है javasscript के लिए, अगर आप कोई अदर आई डी ई से फैमिलियर है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन javasscript के लिए तो बेस्ट होता है। रिएक्ट का कोड भी हम देखेंगे तो उसके लिए जो है रिकमेंडेड यही है एंगुलर, और रिएक्ट से रिलेटेड प्रोजेक्ट के लिए तो वी एस कोड बेस्ट है। इंटेलिसेंस अच्छा है, इसीलिए जो है इसमें काम करने में आसानी होती है और बहुत सारा एक्सटेंशन का सपोर्ट है। और वी एस कोड को कैसे यूज़ करना है उसके लिए भी मेरे पास एक शॉर्ट ट्यूटोरियल सीरीज़ है, आप देख सकते हैं कैसे आप उसमें प्रोडक्टिविटी को बढ़ा सकते हैं। उसके ऊपर भी मैंने जो है एक कंप्लीट सीरीज़ क्रिएट कर रखी है, तो आप चाहे तो देख सकते हैं। लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएंगी और डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगी। तो ये दोनों ही चीज़ें आप जो है नोड को पहले इंस्टॉल कर ले, उसके बाद में वी एस कोड को भी इंस्टॉल करके रखें। तो नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, फर्स्ट हमारा टेस्ट क्रिएट करेंगे और देखेंगे कि कैसे टेस्ट हम क्रिएट कर सकते हैं। तो उसके लिए आप क्या करें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।